अब कुछ लोगों को YouTube studio को बार बार देखने से कुछ प्रॉब्लम होती है। मैं बताना चाहूँगा कि ये प्रॉब्लम प्राइमरीली मेंटल है, मतलब आपकी मानसिक है। YouTube studio बार बार देखने से वीडियो की रीच डाउन हो जाती है, वॉच टाइम घट जा रहे हैं, चैनल फ्रीज हो जा रहा है, चैनल की ग्रोथ नहीं हो रही है और काफ़ी इस तरह के कमेंट्स मेरे पास बार बार आते हैं। आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि एग्जैक्टली YouTube studio को बार बार अगर आप देखते हैं तो उससे क्या प्रॉब्लम होती है और YouTube studio YouTube वालों ने दिया ही क्यों है। लेट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है kausty, welcome to my channel tech with kausty. सबसे पहले YouTube studio है क्या, ये आपको समझाने की कोशिश करता हूँ छोटे से में। आप जब एज अ क्रिएटर काम करते हैं, अगर आपको पता ही नहीं चल रहा है कि आपके वीडियोस के व्यूज़ कितने आए, आपके चैनल पे वॉच टाइम कितना है, अर्निंग कितनी हुई है, किस वीडियो से सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर आए, कितने लोगों ने आपके चैनल को अनसब्सक्राइब किया है और कौन सी वीडियो देख के, इस तरह के जो एनालिटिक्स होते हैं ये YouTube studio में एज अ क्रिएटर आप देख पाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है कि YouTube studio का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आपको पता ही नहीं चलेगा कि आप किस दिशा में जा रहे हैं, आपका कंटेंट लोगों को क्या पसंद आ रहा है, नहीं पसंद आ रहा है, आपके चैनल पर वॉच टाइम कितने हैं, पैसे कमाए कि नहीं, इस तरह की सारी डिटेल्स आपको YouTube studio के अंदर मिल जाती है। अब कुछ लोगों को YouTube studio को बार बार देखने से कुछ प्रॉब्लम होती है। मैं बताना चाहूँगा कि ये प्रॉब्लम प्राइमरीली मेंटल है, मतलब आपकी मानसिक है। YouTube studio बार बार देखने से चैनल की रीच डाउन नहीं होती, ना ही व्यूज कम हो जाते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, कई बार ऐसा होता है कि लोग कंप्लेन करते हैं कि हमारे वॉच टाइम हर दिन हम देख रहे हैं कि कम होते जा रहे हैं। उसका कारण यह है कि by default YouTube studio last 28 days के ही आपको ग्राफ दिखाता है। अगर आपने सारे साल में कैसा परफॉर्म किया है तो आपको YouTube studio के अंदर जाना है, वॉच टाइम पे क्लिक करने के बाद आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा लास्ट 365 डेज, तो आपको पता चल जाएगा कि आपके चैनल पे कितने वॉच आवर्स आए हैं। और ये लफड़ा तब तक है जब तक आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ है, उसके बाद ये दिक्कत इतनी बड़ी नहीं आती। तो जिन लोगों को ये लगता है कि YouTube studio देखने से चैनल की रीच डाउन हो जाती है, चैनल खराब हो जाता है, वीडियो फ्रीज हो जाती है, ये सारी बातें झूठ हैं, इसके पीछे कोई भी लॉजिक नहीं है। तो आप भी चाहें तो YouTube studio को बार बार देख सकते हैं, दिन में एक बार देख सकते हैं, दिन में दो बार। मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपके साथ शेयर करता हूं। मैं दिन में आधा घंटा YouTube studio को देता हूं अपने चैनल के, क्योंकि मुझे देखना पड़ता है कि मेरे कौन से वीडियोस अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, किस तरह की वीडियोस लोगों को पसंद आ रही है। इससे क्या है, एक डायरेक्शन मिलती है, एक पता चलता है कि आने वाले वीडियो किस टॉपिक पे बनाए, यूट्यूब की तरफ से ये एक हमें डायरेक्शन मिलती है। तो आप अगर एज अ क्रिएटर यूट्यूब पे काम कर रहे हैं ना, तो आप भी दिन का कम से कम 15-20 मिनट YouTube studio में बिताइए, उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि ये जो डेटा आपको YouTube studio दिखाता है ना, ये ऑथेंटिक है, इसमें कोई पानी नहीं मिला हुआ होता और ये ऑथेंटिक डेटा से आपको पता चलता है कि आपकी ऑडियंस आपसे क्या चाहती है। और YouTube के नए अपडेट के अनुसार तो आपको पता ही होगा कि अब आप अगर वीडियोस देखते भी हैं YouTube में, आप तब भी पैसे कमा सकते हैं, आपको 10% रेवेन्यू शेयरिंग मिलेगी। इस टॉपिक के ऊपर मैंने डिटेल में शॉर्ट बना के रखी है, आप जाके आई बटन पे अभी क्लिक करें और इस शॉर्ट फाइल को देखें तो आपको पता चलेगा कि आप एज अ व्यूअर पैसे कैसे कमा सकते हैं। आपके पास अगर YouTube related अगर कोई भी सवाल है तो comment down below, I promise you मैं उसका आपका जवाब दूंगा। और आप चाहें तो मेरे साथ इंस्टाग्राम में भी जुड़ सकते हैं @IamKausty। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखें।